हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफ़ी अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर अभी जो सारे आईपीओ चल रहे हैं उनका लेटेस्ट अपडेट जानेंगे। हालांकि अभी अगर बात करें तो बहुत सारे आईपीओ चल रहे हैं, मतलब देखा जाए तो इतने सारे आईपीओ एक साथ कभी नहीं आने चाहिए, क्योंकि देखिए इन्वेस्टर्स का फंड भी इधर उधर बटेगा, ना ही इन्वेस्टर का पूरा ध्यान एक आईपीओ पर जाएगा। और उसके अलावा जो एंकर इन्वेस्टर्स हैं वो भी कहाँ कहाँ पैसे लगाएंगे, क्यूआईबीज कहाँ कहाँ पैसे लगाएंगे, एनआईआईज कहाँ कहाँ पैसे लगाएंगे, तो सही से हर आईपीओ पर फोकस नहीं हो पाता है। तो इसीलिए आईपीओज क्या है कि बराबर आने चाहिए, मतलब हर महीने थोड़े थोड़े आने चाहिए। कभी कभार क्या होता है कि किसी महीने में बहुत कम आईपीओज आते हैं, किसी महीने में बहुत ज़्यादा आ जाते हैं। ऐसे नहीं होना चाहिए, बराबरी में आईपीओज आते रहें, महीने में दो तीन चार, इससे ज़्यादा नहीं। मतलब कभी कभार तो हद ही हो जाती है। आपको क्या लगता है कि ये सही है नहीं है? तो अभी अभी जो आईपीओ चल रहे हैं उसके अलावा चार और अपकमिंग आईपीओ है, उनके बारे में जानकारी लेंगे। उसके अलावा बजाज हाउसिंग फाइनेंस के आईपीओ का प्राइस बैंड मार्केट लॉट आ चुका है, काफ़ी अट्रैक्टिव है, उसके बारे में जानकारी लेंगे। और कल गाला प्रिसीजन इंजीनियरिंग का जो आईपीओ है उसका आईपीओ में अप्लाई करने के लिए आखिरी दिन है, तो फाइनल डिसीजन क्या है वो हम जानेंगे। इको मोबिलिटी का आईपीओ, उस आईपीओ की कल लिस्टिंग है, तो लिस्टिंग डे पर स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए वो हम जानेंगे। बाजार आईपीओ के अंदर अलॉटमेंट चांसेस कितने हैं, अलॉटमेंट कब और कहाँ चेक करना है वो हम जानेंगे। उसके अलावा बाकी सारे आईपीओ का अपडेट लेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों Telegram और WhatsApp चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए ताकि छोटा मोटा अपडेट वहां पर आपको मिलता रहे और कोई भी वीडियो मिस ना हो, वीडियो का नोटिफिकेशन भी वहां मिल जाएगा। उसके अलावा आपके पास डीमेट अकाउंट नहीं है, Angel One के साथ बिल्कुल फ्री में आप डीमेट अकाउंट खुलवा सकते हैं, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। तो सबसे पहले आज Premier IPO की लिस्टिंग थी। लिस्टिंग हमें बहुत ही बम्पर देखने को मिली, मतलब जैसा उम्मीद थी उससे भी बढ़िया देखने को मिली। देखिए लिस्टिंग डे स्ट्रेटजी वाला वीडियो बनाया था दो दिन पहले, उसके अंदर अंदाजन लग रहा था कि जो जीएमपी चल रही थी उसके अनुसार साढ़े आठ सौ के आसपास लिस्ट हो सकता है। बट कल मैंने आपको बताया था कि जीएमपी थोड़ी बढ़ गई है तो नौ सौ के आसपास लिस्टिंग की संभावनाएं थी, बट उससे भी अच्छी लिस्टिंग देखने को मिली, नौ सौ नब्बे रुपये के आसपास लिस्ट हुआ। बहुत ही बढ़िया लिस्टिंग थी, एक सौ बीस परसेंट का प्रॉफिट देखने को मिला, सत्रह हज़ार आठ सौ रुपये जैसा हमें एक लॉट पर फायदा देखने को मिल गया। काफ़ी बढ़िया चीज़ रही। आप में से किन किन लोगों ने प्रॉफिट बुक किया है, सेल करके एग्जिट हुए हैं, मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। और इसको कौन कौन से लोग होल्ड करके बैठे हैं वो भी मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। अब आगे क्या करना चाहिए, तो देखिए पहली बात तो ये, जिन लोगों ने शॉर्ट टर्म के लिए अप्लाई किया था, मैंने आपको कहा भी था कि शॉर्ट टर्म वाले एग्जिट होना बढ़िया रहता है, और मैंने आपको कहा भी था कि थोड़े बहुत रख लें तो बढ़िया है, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अच्छे शेयर्स हैं, ठीक है। डिसीजन आपको खुद को बनाना है। और अब देखिए अगर प्रॉफिट इतना ज़्यादा हो रहा है, मतलब डबल से भी ज़्यादा कभी कभार हो जाता है, थोड़े बहुत शेयर सेल कर लेने चाहिए, मतलब थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग जरूरी है। अगर इतनी अच्छी लिस्टिंग हो रही है, उम्मीद से भी ज़्यादा, जो हम उम्मीद लगा रहे थे कि आठ सौ साढ़े आठ सौ के बीच लिस्ट हो सकता है, पर उससे भी अच्छी हो रही है, हज़ार रुपये के आसपास अगर ये लिस्ट हो रहा है तो थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुक कर ले तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हाँ, अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं, आपके पास थोड़ा पेशेंस है, तो मुझे लगता है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इस शेयर के अंदर, इस कंपनी के अंदर। नो डाउट अच्छी कंपनी है, पर थोड़ा पेशेंस तो रखना पड़ेगा, क्योंकि अब ऊपर लिस्टिंग होगी तो थोड़ी बहुत ऊपर से प्रॉफिट बुकिंग भी होगी। हर कोई तो है नहीं कि ऐसे हम रख के बैठे हैं, कोई तो इतना ज़बरदस्त प्रॉफिट हुआ है तो प्रॉफिट बुक करेंगे, प्रॉफिट का एंजॉय करेंगे, हर कोई रख के नहीं बैठता है, ठीक है।
और जनरली अगर ज़्यादा प्रॉफिट होता है कभी भी किसी भी शेयर के अंदर, आईपीओ के अंदर अच्छी लिस्टिंग होती है, तो थोड़े बहुत शेयर हल्का फुल्का प्रॉफिट बुक कर लीजिए तो सही रहता है। भाई जितनी उम्मीद है उससे ज़्यादा हुई तो हमेशा ये चीज़ ध्यान में रखिए। और फिर मैंने आपको कहा था कि जिन लोगों ने नई एंट्री बनाई है, देखिए मैंने आपको कहा भी था कि लिस्टिंग डे स्ट्रेटजी वाला वीडियो ध्यान से देख लीजिएगा। मैंने आपको कहा भी था कि अगर 800 850 रुपये के आसपास होती है लिस्टिंग तो तो ठीक है एंट्री बनानी, पर ज़्यादा में होती है तो थोड़ा भाई रिस्क है। 800 850 बराबर लेवल है। तो देखिए जब इसकी लिस्टिंग नौ सौ नब्बे रुपये पर हुई, उसके बाद ये डाउन आके 800 के लेवल तक आया भी है आज की तारीख में। और मैंने भी लगभग मतलब साढ़े आठ सौ के आसपास एंट्री बनाई थी, 200 शेयर मैंने भी लिया आज की तारीख में। और मैं बाई सेल का रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ, सिर्फ आपको जानकारी दे रहा हूँ जो मैंने किया है। हाँ, मुझे थोड़ी बहुत उम्मीद थी कि भाई इतने ऊपर लिस्टिंग हुई तो थोड़ा बहुत नीचे आएगा, मैंने ऑर्डर लगा के रखा था। और मैं बाई सेल का बिल्कुल भी रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ। हाँ, आगे भी इससे उम्मीद है कि भाई ये अच्छा थोड़ा बहुत प्रॉफिट दे सकता है। फिर दोस्तों इको मोबिलिटी का आईपीओ, उसकी लिस्टिंग डे पर स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए। कल 4 सितंबर को लिस्टिंग है, 9 बजे मार्केट खुलता है, 10 बजे किसी भी आईपीओ की लिस्टिंग होती है। 9:15 से लेकर 9:45 तक आप प्री मार्केट के अंदर ऑर्डर लगा सकते हैं। किसी को पहले सेल करना है सेल कर सकते हैं, किसी को पहले बाय करना है बाय कर सकते हैं। लिस्टिंग प्राइस अंदाजन क्या हो सकती है, तो तीन सौ चौंतीस रुपये के अंदर हमें अलॉट हुआ है, एक सौ सोलह रुपये अंदाजन इसकी जीएमपी चल रही है, तो लगभग साढ़े चार सौ रुपये के आसपास इसकी अंदाजन लिस्टिंग प्राइस हो सकती है। एक अंदाज़ा बता रहा हूँ, फिक्स चीज़ नहीं है। और मान लो मार्केट थोड़ा बहुत ऊपर नीचे रहता है तो चार सौ रुपये से लेकर चार सौ अस्सी रुपये के बीच में ये लिस्ट हो सकता है अंदाजन, फिक्स चीज़ नहीं है, ये मान के चलिएगा। फिर अंदाजन लिस्टिंग गेंस कितना मिल सकता है, तो 35% के आसपास अंदाजन लिस्टिंग गेंस देखने को मिल सकता है। एक सौ सोलह रुपये पर शेयर, चौवालीस शेयर्स का लॉट है, लगभग पाँच हज़ार एक सौ चार रुपये जैसा अंदाजन हमें लगभग 35% जैसा होता है। तो अगर इतना लिस्टिंग गेंस मिलता है तो लिस्टिंग डे पर स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए। तो देखिए आपने अगर लिस्टिंग गेंस के लिए अप्लाई किया, शॉर्ट टर्म के लिए अप्लाई किया, तो लिस्टिंग गेंस लेकर एग्जिट होना बढ़िया स्ट्रेटेजी रहती है। बाकी डिसीजन आपको खुद को अपनी रिस्क और अपना एनालिसिस लगा के बनाना है। फिर लॉन्ग टर्म के हिसाब से जिन लोगों ने अप्लाई किया तो पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स दोनों ही जान लेते हैं। पॉजिटिव्स क्या है, देखिए सेक्टर बढ़िया है, बी टू बी सेगमेंट के अंदर बिजनेस टू बिजनेस, मतलब कार रेंटल सर्विस ड्राइवर के साथ देती है। सेक्टर ये बढ़िया है, डिमांडिंग सेक्टर है, सर्विस सेक्टर है, इसकी डिमांड रहती है और अपने सेक्टर वगैरह के अंदर लीडिंग पोजीशन के अंदर है, मतलब टॉप कंपनीज में इसका नंबर आता है। बाकी इसके अलावा इसके पास कार कलेक्शन काफ़ी बढ़िया है, विंटेज कार, प्रीमियम कार, सारी कार्स अवेलेबल है। फाइनेंशियली बहुत अच्छी कंडीशन है, R O E, R O C वगैरह बढ़िया है और उसका प्रॉफिट मार्जिन बढ़िया है, क्लाइंट बेस इसका अच्छा है, फॉर्चून 500 जैसी कंपनीज इसकी क्लाइंट्स है, तो मतलब काफ़ी अच्छी चीज़ है। और एंकर लिस्ट भी ठीक ठीक आई है, मतलब ख़राब नहीं है, एंकर लिस्ट ठीक ठीक कह सकते हैं आप इसको। म्यूचुअल फंड में एक दो बड़े नाम है, एक दो बड़े नाम एफ I I के अंदर है। फिर नेगेटिव क्या है, नेगेटिव देखिए वैल्यूएशंस थोड़ी सी हाई है और दूसरा नेगेटिव है कि पूरा का पूरा ओ एफ एस है। थोड़ा बहुत फ्रेश इशू लेके आते तो बढ़िया रहता है भाई अपना कार का कलेक्शन बढ़ा दीजिए, ये कंपनी की ग्रोथ के लिए पैसा काम में ले लीजिए। हालांकि फाइनेंशियली ठीक है, फाइनेंशियली ऐसे ज़रूरत नहीं लग रही, बट थोड़ा बहुत फ्रेश इशू रहता है ना, तो क्या है कि कंपनी की ग्रोथ के लिए काम में आता है, तो अच्छी बात रहती है। पर्सनली मैंने अगर अप्लाई किया था तो लिस्टिंग गेंस के हिसाब से ही अप्लाई किया था, इससे अलावा उसके ज़्यादा मैंने सोचा नहीं था इसके बारे में। प्रीमियम एनर्जीज एक अलग सेक्टर है, उसका सेक्टर ही ऐसा है कि भाई वो लॉन्ग टर्म में रखा जा सकता है, क्योंकि अभी तक और डिमांड बढ़नी है आने वाले टाइम में। अभी तक तो सोलर प्लांट वगैरह लगने हैं, घरों की छतों पर सोलर जो लगने हैं, तो मैन्युफैक्चरिंग तो बढ़नी है, इस कारण वो फ्यूचरिस्टिक सेक्टर है। उसके अलावा उसकी एंकर लिस्ट वगैरह बढ़िया थी, तो वो अलग सेक्टर, वो अलग मामला है, ये अलग मामला है। और बाकी डिसीजन आपको खुद को बनाना है कि आपको क्या करना है। आप लोग क्या करेंगे, क्या इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करेंगे या लिस्टिंग केस लेकर एग्जिट हो जाएंगे, मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। फिर दोस्तों बाजार स्टाइल रिटेल का आईपीओ, तो इस आईपीओ में अप्लाई करने के लिए आखिरी दिन था, टोटली सब्सक्राइब हुआ है चालीस पॉइंट तिरसठ गुना के आसपास, बढ़िया सब्सक्रिप्शन देखने को मिला है। टोटल तेईस हजार सात सौ सत्तावन करोड़ रुपए लगे हैं इस आईपीओ पर टोटल तीन दिन के अंदर। क्यूआईबीज की तरफ से भी आखिरी दिन काफी अच्छा सब्सक्रिप्शन है, मैंने Telegram चैनल वगैरह पर अपडेट कर दिया था, इसीलिए कहता हूँ Telegram चैनल को ज्वाइन करके रख लीजिए, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। क्यूआईबीज ने 81 टाइम्स के आसपास सब्सक्राइब किया है, तेरह हजार करोड़ रुपए क्यूआईबीज के द्वारा लगाए गए हैं, मतलब काफी अच्छी बात है। NII portion 59 times, retail portion 9 times और employee portion 35 times total subscribe हुआ है। तो मतलब काफ़ी बढ़िया सब्सक्रिप्शन देखने को मिला है। जिस हिसाब से डिमांड कम है उस हिसाब से भी सब्सक्रिप्शन वगैरह ठीक है। और आप में से किन किन लोगों ने इस आईपीओ में अप्लाई किया है मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा, कितने कितने लॉट कौन कौन सी कैटेगरी में किए हैं। अब इसके अंदर हमारे अलॉटमेंट के चांसेस कितने हैं, सौ में से कितने लोगों को इसका अलॉटमेंट मिल सकता है अंदाजन। तो big H N I category जो दस लाख से ऊपर की एप्लीकेशन है, सात सेवन परसेंट चांसेस है, सौ में से सात लोगों को इसका अलॉटमेंट मिल सकता है अंदाजन। Small H N I category के अंदर तीन परसेंट चांसेस है, सौ में से तीन लोगों को अंदाजन इसका अलॉटमेंट मिल सकता है। रिटेल कैटेगरी के अंदर ग्यारह से बारह परसेंट जैसे चांसेस है सौ में से, तो बढ़िया चांसेस है ओवरऑल देखा जाए तो। और इसका जो अलॉटमेंट स्टेटस है कल की तारीख में चार सितंबर को लिंक इन टाइम की वेबसाइट पर हमें देखने को मिल जाएगा। जीएमपी इसकी बहुत कम है, तेरह परसेंट के आसपास, पचास रुपये पर शेयर, अड़तीस शेयर्स का लॉट है, उन्नीस सौ रुपये जैसा अंदाजन एक लॉट पर फायदा देखने को मिला, लगभग थर्टीन तेरह परसेंट जैसा ग्रे मार्केट का प्रीमियम है। पर्सनली मैंने इस आईपीओ में अप्लाई नहीं किया, मैंने आपको कहा भी था कि और आईपीओ आ रहे हैं मैं उन पर ज़्यादा फोकस करूंगा। और मैं भी आपको पता ही है कि मैं जनरली क्वालिटी आईपीओ में ही अप्लाई करता हूँ और बाकी जो मेरा इन्वेस्टमेंट रहता है, बाकी शेयर्स वगैरह जो चल रहे होते हैं लेटेस्ट, उसके अंदर इन्वेस्टमेंट करता रहता हूँ। फिर दोस्तों गाला प्रिसीजन इंजीनियरिंग कल की तारीख में आखिरी दिन है, तो फाइनल डिसीजन क्या है, तो सब्सक्रिप्शन इसको टोटल मिला है दो दिन के अंदर 52 टाइम्स छः हज़ार एक सौ छियासठ करोड़ रुपए लगे हैं इस आईपीओ पर दो दिन के अंदर। अगर सारे पोर्शन देखें तो फुल्ली सब्सक्राइब हो चुके हैं, क्योंकि छोटा इश्यू साइज है तो बढ़िया सब्सक्रिप्शन देखने को मिल रहा है। और हो सकता है टी टू टी सेगमेंट में लिस्ट हो जिसके अंदर पाँच परसेंट के सर्किट लगते हैं। और देखिए अलॉटमेंट मिलना इसके अंदर मुश्किल ही है क्योंकि बहुत छोटा इश्यू साइज है, ऑलरेडी बहुत ज़्यादा ही सब्सक्राइब हो चुका है। जीएमपी लगभग 37 परसेंट के आसपास चल रही है, दो सौ रुपये पर शेयर, अट्ठाईस शेयर्स का लॉट है, छप्पन सौ पाँच हज़ार छः सौ रुपये जैसा अंदाजन थर्टी सेवन परसेंट, ये अंदाज़ा है। तो अब जीएमपी थर्टी सेवन परसेंट है, एंकर लिस्ट ठीक ठाक है, सब्सक्रिप्शन बढ़िया है। तो अब हमारा फाइनल डिसीजन क्या होना चाहिए, तो सबसे पहले लिस्टिंग गेंस के हिसाब से तीन क्राइटेरिया हमारे, जीएमपी, दूसरा सब्सक्रिप्शन और तीसरा है एंकर लिस्ट। तो जीएमपी अभी ठीक चल रही है, ठीक है, बीस परसेंट से ऊपर है, सब्सक्रिप्शन भी बढ़िया मिल रहा है, छोटा इशू साइज का सब्सक्रिप्शन तो बढ़िया है, एंकर लिस्ट ठीक ठीक है, तो विशेष ज़्यादा चिंता नहीं इसीलिए नहीं है क्योंकि छोटा इशू साइज है, इस कारण बड़े हो सकता है एंकर इन्वेस्टर शामिल ना हुए हों। तो ओवरऑल जो रिस्क है वो थोड़ा सा कम है क्योंकि दो पैरामीटर्स अच्छे नज़र आ रहे हैं, इस कारण थोड़ा सा रिस्क कम है। रिस्क तो सब में होता है, बाकी डिसीजन आप खुद अपनी रिस्क और अपना एनालिसिस लगा के बनाइएगा। फिर लॉन्ग टर्म के हिसाब से इसके पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स दोनों ही देख लेते हैं। तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर देखें तो सेक्टर इसका बढ़िया है, मतलब क्रिटिकल छोटे छोटे कंपोनेंट्स बनाती है, अच्छी बात है। फाइनेंशियली काफ़ी स्ट्रांग है। आईपीओ के बाद डेट वगैरह भी कम हो जाएगा, मतलब ऑलमोस्ट डेट फ्री हो जाएगी, फाइनेंशियली और स्ट्रांग हो जाएगी। आर ओ आर ओ सी वगैरह ज़्यादा है, बढ़िया है। और फ्रेश इश्यू का पोर्शन भी ज़्यादा है, ये भी अच्छी बात लगी। वैल्यूएशंस भी ज़्यादा महंगी नहीं, वैल्यूएशंस भी ओके है, प्रॉफिट मार्जिन वगैरह अच्छे हैं, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ें भी हैं। नेगेटिव क्या है? नेगेटिव में ये है कि छोटी कंपनी है, थोड़ा रिस्क तो होता ही है छोटी कंपनी के अंदर, और एंकरलेस ठीक ठाक है। उसके अलावा विशेष मुझे कुछ नेगेटिव नहीं लगे, ओवरऑल कंपनी बैलेंस नजर आ रही, ठीक कंपनी है। पर्सनली अगर मैं अप्लाई करूंगा तो क्यूआईबी पोर्शन का अगर सब्सक्रिप्शन देख के लिस्टिंग गेंस के हिसाब से ही सोचूंगा, बाकी लॉन्ग टर्म के हिसाब से मेरा पर्सनली विचार नहीं है। आप लोग क्या करेंगे, क्या इस आईपीओ में अप्लाई करेंगे नहीं करेंगे, मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। फिर दोस्तों श्री तिरुपति जो एक नया अपकमिंग आईपीओ है, अभी चार नए अपकमिंग आईपीओ ओपन होने वाला है, इस पर रिव्यू का वीडियो आपको मिल जाएगा। उसकी जीएमपी नियरली ट्वेंटी परसेंट के आसपास चल रही है, सोलह रुपये पर शेयर, एक सौ अस्सी शेयर्स का लॉट है, अट्ठाईस सौ अस्सी रुपये जैसा एक लॉट पर अंदाजन फायदा देखने को मिल रहा है, लगभग ट्वेंटी, नियरली ट्वेंटी परसेंट के आसपास। कल तक कोशिश करूंगा कि रिव्यू का वीडियो मिल जाए। फिर दोस्तों बजाज हाउसिंग फाइनेंस का आईपीओ जो कि बहुत ज़्यादा चर्चा के अंदर है, इसका प्राइस बैंड आ गया है। छियासठ रुपये से लेकर सत्तर रुपये के बीच में इसका प्राइस बैंड रखा गया है। फेस वैल्यू दस रुपये पर, बढ़िया प्राइस बैंड है, दो सौ चौदह शेयर्स का लॉट है, मतलब एक अट्रैक्टिव आप प्राइस बैंड कह सकते हैं। ऐसे प्राइस बैंड पर तो मार्केट बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड रहता है। मुझे लगता है इस आईपीओ की अच्छी डिमांड रह सकती है। एक परफेक्टली ये लेके आ रहे हैं आईपीओ, प्राइस बैंड रीजनेबल, मतलब सौ से कम, तो क्या है कि ये अट्रैक्शन पैदा करता है। जीएमपी लगभग सत्तावन परसेंट के आसपास, सत्तावन परसेंट के आसपास, लगभग चालीस रुपये पर शेयर, दो सौ चौदह शेयर्स का लॉट है, आठ हज़ार पाँच सौ साठ रुपये जैसा अंदाजन हमें एक लॉट पर फायदा देखने को मिल सकता है, अंदाजन सत्तावन परसेंट जैसा ग्रे मार्केट का प्रीमियम है, इसके पूरे भरोसे ना रहें। फिर दोस्तों अपकमिंग आईपीओ tolins tyres, इसका भी प्राइस बैंड आ गया है, दो सौ पंद्रह रुपये से लेकर दो सौ छब्बीस रुपये के बीच में, छियासठ मतलब सिक्सटी सिक्स शेयर्स का लॉट है, ग्यारह परसेंट इसकी अंदाजन जीएमपी चल रही है, पच्चीस रुपये पर शेयर, छियासठ शेयर्स का लॉट है, सोलह सौ पचास रुपये जैसा अंदाजन एक लॉट पर फायदा देखने को मिल रहा है। फिर दोस्तों नौ सितंबर से लेकर ग्यारह सितंबर के बीच में एक और नया अपकमिंग आईपीओ क्रॉस, ये क्या है कि ट्रेलर मतलब जो होता है उसके इक्विपमेंट्स वगैरह ये मतलब मैन्युफैक्चर वगैरह करती है। इतने सारे आईपीओ मैं खुद थक गया मतलब बोलते बोलते, तो इतने ज़्यादा आईपीओ, इतने ज़्यादा आईपीओ होने ही नहीं चाहिए, लोग भी कंफ्यूज हो जाते हैं। मैं खुद इतना ज़्यादा थक गया हूँ लिखते लिखते, मतलब इतनी ज़्यादा मैंने इसके मतलब ये जो पूरा है मैंने डिटेल वगैरह जो लिखी है मैंने खुद ने, तो मैं खुद परेशान हो गया इतना बोलते बोलते। आपका दिमाग कितना चकरा गया होगा, इतने सारे आईपीओ आपको भी याद नहीं रहते होंगे। तो इसीलिए क्या कि बराबर समांतर तरीके से आईपीओ आए ना तो वो बढ़िया चीज़ है। और दोस्तों फ्री में डीमेट अकाउंट वगैरह खुलवाना Angel One के साथ खुलवा सकते हैं, Telegram, Instagram और WhatsApp चैनल सबके लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर।